हेलो फैंड्स, यू आर्मोर्स वैलकम इना और यूट्यूब चैनल वनस्प दर्शन और फाइदे फैंड्स, आप सभी जानते हैं कि कोई विकार है अगर उसके सही और उप्योग समय पर किया जाए तो वो एक विशेश और उचित लाब आपको परदान करेगा इसी तरह अगर आप बोजन भी सही समय पर करते हैं तो वो आपको एक अच्छा स्वस्थ स्रीर पर दान करता है और जलका तो हमारे इस स्रीर में, हमारे जीवन में बड़ाई महतरफोन स्थान है पाने पीने का सही और अत्यानत आवशक समय पहला पॉइंट अगर आपको जब भी प्यास लगे तो आप कभी भी अपनी प्यास को दबाए ना उसी समय आप जितनी जूरत हो जितनी प्यास हो उतना पानी जरूर पिए लेकिन एक बात का जरूर दियान रखें अगर आप वर्काउट करके आया है आपका सरीर गरम है आपके सरीर से पसीना आ रहा है तो आपको थोड़ा नोर्मल होने तक का इंतिजार जरूर करना चाहिए ताकि आप बीमार ने हो दूसरा पॉइंट आप सुबह उठकर तीन ग्लास जल जरूर ग्रहन करें इससे आपकी जो इंटर्नल एनर्जी है वो एक्टिवेट होगी आपके नसों में जो मल फसा हुआ है वो भी साफ होगा अगला पॉइंट एक ग्लास आप नाने के तुनत बाद जरूर पियें उससे आपका बलड प्रेसर हमेशा नॉर्मल रहेगा वो कंट्रोल होगा कभी भी बलड प्रेसर की शमश्या नहीं होगी दो ग्लास पानी आप खाने से 45 मिनट पहले जरूर पियें वो आपके डैजेस्टिम सिस्टम को एकदम फिट रखता है एकदम दुरूस रखता है आदा ग्लास पानी आप सौने से पहले पियें वो आपके हार्ट टैक को कंट्रोल करता है आपको हार्ट टैक कभी नहीं होने देगा तो इन कुछ पॉइंट्स का आप जुरूर ध्यान रखें इस तरह से अगर आप पाने पियेंगे तो आपका जुस्वास्त है वो हर दम फिट रहेगा और सर्त रहेगा नमस्कार धन्यवाद